हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे Snehankur Deshing पर। आज हम देखने वाले हैं कौवे पर बहुत ही सुंदर निबंध। कौवा। कौवा हमारा जाना पहचाना पक्षी है। यह संसार में हर जगह पाया जाता है। यह काले रंग का होता है। मुंडेर या खिड़की पर बैठकर वह काँव काँव करता है। उसकी बोली बहुत कर्कश होती है। वो सुनने में अप्रिय लगती है। इसकी चोंच बहुत मजबूत होती है। यह कठोर से कठोर चीज को भी आसानी से तोड़ सकती है। इसका रंग काला होता है। कौवा को चोर पक्षी भी कहते हैं, क्योंकि यह चुपके से किसी के भी यहाँ से खाने की चीजें उठा ले आते हैं। यह सुबह जल्दी उठते हैं। कौवे पेड़ पर झुंड में रहते हैं। कोयल कौवे के घोंसले में अपने अंडे रख देती है और कौवा अनजाने में ही कोयल के अंडे के ऊपर बैठकर उन्हें सेता है। कोयल द्वारा उसे मूर्ख बना दिया जाता है। कौवे को अतिथि आगमन का सूचक और पितरों का आश्रय स्थल भी माना जाता है। कौवा एक क्लीनर पक्षी होता है, यानी एक ऐसा पक्षी जो गंदगी को साफ करता है। इसके साथ पर्यावरण को भी शुद्ध बनाए रखता है। यह बहुत सी गंदगी और बेकार वस्तुओं को खाकर खत्म कर देता है, जैसे रोटी, नाश्ता, मांस और मरे हुए जानवरों का मांस भी खाता है। कौवे एक अच्छे प्राकृतिक क्लीनर होते हैं, इसीलिए ये सम्मान के अधिकारी भी है और हम इनके कृतज्ञ हैं। भारत के बहुत सारी जगहों पर अब कौवा दिखना बंद हो गया है। इसका सीधा कारण बिगड़ रहा वातावरण है।